हेलो दोस्तों, पिछला बार मैंने आपको फिजिक्स का जो चैप्टर टू था, जिसका नाम था मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, इसका ग्यारह क्वेश्चन आपको समझाया था। आज के इस वीडियो में इसके आगे का मैं बारह से लेकर सत्ताईस तक का क्वेश्चन समझाऊँगा। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो चलिए सबसे पहले जल्दी जल्दी समझते हैं। एडिट करने का टाइम है नहीं क्योंकि एग्जाम बहुत नजदीक है, इसलिए मैं डायरेक्ट गाइड से आपको समझा दे रहा हूँ जो जो भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब जो भी बस आपको वीडियो देखना है समझ में आ जाएगा, फिर आराम से आप एग्जाम में उसको टिक कर सकते हैं, ज़्यादा आपको पढ़ने का जरूरत नहीं है। तो चलिए समझते हैं। सबसे पहले बारह नंबर पे जो क्वेश्चन है, सामान्य नेत्र के रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। जब हम किसी चीज को देखते हैं तो आपको पता ही है कि जो इमेज है वो कहाँ बनता है, हमारे आंखों के अंदर जो रेटिना होता है वहां पे बनता है। तो रेटिना पे जो इमेज बनता है वो कैसा होता है, चार ऑप्शन आपको दिया गया है, आप ध्यान से पढ़ लीजिए। पहला है आभासी और सीधा, दूसरा वास्तविक और सीधा, वास्तविक और उल्टा, तीसरा चौथा है आभासी और उल्टा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है, वास्तविक और उल्टा। हमेशा याद रखेंगे कि जो इमेज बनता है हमारी रेटिना पे वो उल्टा बनता है, यानी जो भी चीज हम सीधा देख रहे हैं आंख में वो उल्टा उसका इमेज बन रहा है। ठीक है, बट जो हमारा ब्रेन है उसको सीधा करके हमको आभास कराता है कि हम सीधा देख रहे हैं, बट कभी भी सीधा नहीं बनता। उत्तल लेंस जो हमारे आंख में जो लेंस लगा हुआ है वो उत्तल लेंस होता है और इसमें हमेशा उल्टा इमेज बनता है। ठीक, दूसरा क्वेश्चन है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेत्र के उस गुण को जो भिन्न भिन्न दूरी पर स्थित वस्तु को फोकस करने में मदद करता है कहा जाता है। यानी नेत्र का वह गुण जो हमें पास हो या दूर हो हर वस्तु को फोकस करके साफ दिखाई देने में मदद करता है, तो उसको क्या कहते हैं? इस गुण को हम लोग बोलते हैं समंजन क्षमता। याद रखेंगे, समंजन क्षमता। ठीक है, <clears throat> चौथा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूर दृष्टि दोष वाली आंख साफ साफ देख सकती है। क्वेश्चन क्या है? दूर दृष्टि दोष, जिसको हम लोग दीर्घ दृष्टि दोष भी कहते हैं, वैसे आंख जो है साफ साफ देख सकती है, मतलब कहाँ का वस्तु साफ साफ देख सकती है, पास का या दूर का। तो हमेशा याद रखेंगे जिसको दूर दृष्टि दोष होगा वो दूर का ही देख पाएगा, नजदीक का नहीं देख पाएगा। तो इसका आंसर नंबर आपको देखिए, पहला का जो ऑप्शन नंबर ए है वही सही आंसर है, दूर की वस्तु को। यानी दूर दृष्टि दोष में हम दूर की वस्तु को साफ देख सकते हैं, नजदीक का वस्तु साफ नहीं दिखाई देगा। और निकट दृष्टि दोष में हमें नजदीक का वस्तु साफ दिखाई देगा, दूर का वस्तु दिखाई नहीं देगा। तो आप याद रखना। निक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति देख सकता है। अभी समझाया, सेम क्वेश्चन वही है, आप आराम से इसका आंसर पढ़ लीजिए। निकट दृष्टि दोष में हम लोग पास का चीज को या नजदीक के चीज को देख सकते हैं, निकट के चीज को दूर का चीज नहीं दिखाई देगा। यानी ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, तरंग दैर्घ्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। जो तरंग दैर्घ्य है या तरंग दैर्घ्य या दैर्ध्य अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से इसको पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसको किस चीज में व्यक्त किया जाता है, यानी नापा किसमें जाता है। जैसे है ना, हम लोग कपड़ा खरीदने जाते हैं तो उसको मीटर में नापते हैं, कोई सामान खरीदने जाते हैं सब्जी वगैरह तो उसको किलो में तोलते हैं। तो इस तरह तरंग दैर्घ्य का यूनिट क्या है, तो इसका यूनिट आपका होता है मीटर में, क्योंकि तरंग दैर्घ्य क्या होता है, इसका भी लेंथ मतलब लाइट जो ट्रैवल करता है तो डिस्टेंस हुआ ना, तो डिस्टेंस को हमेशा किसमें मापते हैं, मीटर में। तो ये आप याद रखेंगे। आँख व्यवहार करती है, यानी आँख जो हमारा है किस तरीके से काम करती है, किसके जैसा काम करती है, तो ऑप्शन नंबर <clears throat> बी है उत्तल लेंस की तरह, उत्तल लेंस की तरह, क्योंकि हमारे आँखों में क्या लगा हुआ है, उत्तल लेंस लगा हुआ है, इसलिए उत्तल लेंस की तरह काम करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नंबर, सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है। ये बहुत बार क्वेश्चन आता है और जैसा कि आप यहाँ देख भी सकते हैं कितना बार आ चुका है। तो सामान्य आँख के लिए स्पष्ट दर्शन के, यानी सामान्य आँख जो नॉर्मल आँख है उसके लिए आ, मतलब कितना दूरी जो हो वो आसानी से देख सकता है। तो जो नजदीक का होता है वो होता है 25 सेंटीमीटर, यानी 25 सेंटीमीटर पास में अगर कोई चीज रखा हुआ है तो उसको हम क्लियर देख सकते हैं। अगर इसे और पास कर दिया जाए तो धुंधला दिखाई देगा और दूर कर दिया जाए तब भी क्लियर नजर नहीं आएगा, ठीक है। तो नजदीक का जो दूरी क्या है 25 सेंटीमीटर। अगर आप दूर का पूछे कि दूर कितना तक देख सकता है तो अनंत, ठीक है। हम लोग काफी दूर का वस्तु को देख सकते हैं, हाँ पढ़ नहीं सकते हैं लिखा हुआ, बट नॉर्मली देख पाते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला क्वेश्चन है, किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। आपको जैसा कि बताया दृष्टि दोष जो मेनली दो तरह का होता है, निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष। लेकिन एक और होता है जरा दृष्टि दोष, जिसमें क्या होता है, निकट दृष्टि दोष में हम लोग नजदीक की वस्तु को साफ देख पाते हैं, दूर की वस्तु को नहीं देख पाते हैं। उसी तरह दूर जो दूर दृष्टि दोष होता है, जिसको हम लोग दीर्घ दृष्टि दोष भी कहते हैं, इसमें दूर का वस्तु साफ दिखाई देता है लेकिन नजदीक का वस्तु नहीं देखता। एक और दृष्टि दोष होता है जिसमें ना तो दूर का दिखाई देता है और ना ही पास का साफ दिखाई दे पाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं जरा दृष्टि दोष, ठीक है। तो क्वेश्चन है अवतल लेंस का प्रयोग किसमें करते हैं, मतलब कौन सा दृष्टि दोष होगा तो उसको दूर करने के लिए करते हैं। जिसका ऑप्शन नंबर है बी सही आंसर, निकट दृष्टि दोष को के लिए हम लोग अवतल लेंस का यूज करेंगे और दीर्घ दृष्टि दोष होगा तो उसके लिए <clears throat> उत्तल लेंस का उपयोग करेंगे, ठीक है। और जिसमें जरा दृष्टि दोष होगा उसमें दोनों लगा जाता है। जैसे देखते हैं बहुत लोग चश्मा पहनते हैं तो यहाँ नीचे की ओर लगा रहता है जिसमें लोग नजदीक की वस्तु को साफ देख पाते हैं, एक में दूर का ऊपर लगा रहता है, और जिसको दोनों बीमारी होता है उसको दोनों लगा हुआ रहता है। यानी बोलेगा चश्मा कि ऐसे देखिए नीचे करके, या फिर दूर का देखना तो ऊपर करके देखिए, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, जरा दृष्टि ये हाँ अच्छा एक क्वेश्चन यहाँ पे हाँ ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन मुझे प्रकाश का प्राथमिक वर्ण है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण वर्ण क्या है? डी नंबर, जो कि है इनमें से सभी, नीला, हरा, लाल। प्रकाश में नॉर्मली जो होता है सात कलर होते हैं, वैसे व्हाइट लाइट इसको हम लोग बोलते हैं, बट इसमें सात रंगों से बना होता है, तो अलग अलग वर्ण उसमें बटा होता है, तो इसमें इसमें नीला, हरा, लाल सभी लोग आते हैं। निकट दृष्टि दोष, अगला क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग करेंगे? यानी जब नजदीक का चीज हमें दिखाई नहीं देगा तो किस मतलब लेंस का उपयोग करेंगे? तो ऑप्शन नंबर क्या है? बी, अवतल लेंस का। ठीक है, क्या है ऑप्शन? अवतल लेंस का। <clears throat> आगे अब ट्वेंटी टू नंबर देखिए, जरा दृष्टि दोष को दूर करने के काम में लाया गया लेंस होता है। हम अभी समझाया ना, जरा दृष्टि दोष जब होता है तो दोनों ही प्रकार के लेंस का हम लोग यूज करते हैं, और जिसको हम लोग बोलते हैं बाईफोकल लेंस। बाई मतलब होता है दो, ठीक है, तो मतलब दो फोकस करने के लिए उसमें यूज किया जाता है, तो बाईफोकल लेंस कहा जाता है कब? जब दोनों लेंस यूज हो, अवतल भी और उत्तल भी। ठीक है, नेक्स्ट है श्वेत प्रकाश में कितने वर्ण होते हैं? वर्ण मतलब रंग, याद रखेंगे, वर्ण मतलब रंग। तो श्वेत प्रकाश यानी व्हाइट लाइट में कितने रंग होते हैं? अभी बताया ना, जो श्वेत प्रकाश होता है, जो सूरज की जो किरणें होती है, वो सात रंगों से बना होता है, जो कि बारिश के मौसम में इंद्रधनुष में वो टूट जाता है। ठीक है, तो सात आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर उसी प्रकार है, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो वर्ण सबसे अधिक विचलित होता है वह है। विचलित होना मतलब सबसे ज्यादा अपना रास्ता बदलना, टेढ़ा मतलब जाना। तो हमेशा याद रखेंगे श्वेत प्रकाश में सबसे ज्यादा स्पीड रेड का होता है, लाल रंग का, और सबसे कम स्पीड बैंगनी रंग का होता है। तो सबसे जो कम विचलित होता है वो होता है लाल, और सबसे ज्यादा जो विचलित होता है वो होता है आपका बैंगनी रंग। तो यहाँ पे आपका कौन सा यहाँ पे दिया हुआ ऑप्शन, देखिए सी नंबर है ना, बैंगनी कलर, इसलिए आपका जो मतलब बैंगनी नीला यही सब आता है नीचे में, जो ज्यादा विचलित होता है, जिस कारण हमारा आसमान का रंग नीला होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है <coughs> पच्चीस नंबर देखिए, ट्वेंटी फाइव, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब आ, तब जो वर्ण सबसे कम विचलित होता है वह कौन है? तभी समझाया, सबसे कम क्या होगा? लाल, और सबसे ज्यादा विचलित कौन होगा? वो होगा नीला। तो इसमें देखिए आपका 25 में ए नंबर है लाल। उसके बाद है 26 नंबर, प्रिज्म के भीतर से होकर गुजरने पर श्वेत प्रकाश के अपने विभिन्न घटकों में विभाजन को क्या कहते हैं? यानी जब श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरता है तो अपने घटकों यानी सात रंगों में वो टूट जाता है, तो इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं? वर्ण विक्षेपण। वर्ण विक्षेपण, विक्षेपण का मतलब होता है टूटना, और वर्ण मतलब कलर, कलर टूट रहा है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे? वर्ण विक्षेपण। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के किस वर्ण के लिए तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? यानी कि प्रकाश का किस वर्ण का तरंग दैर्घ्य, अभी बताया ना सबसे ज्यादा स्पीड किसका होता है? लाल कलर का। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगला जो वीडियो बनाऊंगा उसमें भी और भी इस तरह का क्वेश्चन हम लोग समझेंगे और जल्दी जल्दी समझेंगे। ठीक है, तो जितना जल्दी हो सके इस चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर नहीं किए हुए हो तो, और वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करना है ताकि वो लोग भी पढ़ सके। और अगर कोई भी मन में क्वेश्चन हो या फिर आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वीडियो, वो भी कमेंट में लिखिए ताकि मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना सकूँ, ठीक है। <clears throat> तो फिर अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मज़े से आराम से एकदम पढ़िए, टेंशन नहीं लेना है, एग्जाम बहुत अच्छा जाने वाला है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।